नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं किशोर कुमार आपका प्रतिज्ञा क्लासेज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक जानदार शानदार खुशखबरी। अब आप कहोगे सर आज खुशखबरी क्या है? तो बच्चों खुशखबरी यह है भाई, जो बच्चे आपके सीबीटी की तैयारी कर रहे थे तो उनके लिए खुशखबरी आई है। खुशखबरी क्या आई है? तो खुशखबरी बच्चों ये आई है कि आपके जो फॉर्म है वो फॉर्म अब स्टार्ट हो चुके हैं। ये आपके एनटीए का नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो आपका पेपर करवाएगी उसका ये नोटिफिकेशन आया बच्चों, ये आप देख सकते हो। पब्लिक नोटिस है सत्ताईस फरवरी 2024 का, इसमें बोला गया है फॉर the academic session चौबीस पच्चीस के लिए आपका जो सीबीटी यूजी का जो पेपर होने वाला है वो आपका हाइब्रिड मोड में करवाया जाएगा। मीन्स आपका ये होगा बच्चों कि भाई ये आपका सीबीटी बेस मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। इसके बारे में ये सारी जानकारी आपके नीचे दी हुई है जो मैं आपको बता रहा हूँ बच्चों। भी इसमें आपके बोला गया अभी जो online application of online submission of application form वो सत्ताईस फरवरी से छब्बीस मार्च तक चलेंगे। मीन्स भाई जो आपके फार्म भरना वो कब स्टार्ट होंगे बच्चों, तो ध्यान रखना जो फार्म भरना है वो आपके बच्चों कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तो ध्यान रखना सत्ताईस फरवरी से आपके जो है फार्म भरना स्टार्ट हो रहे हैं। और लास्ट डेट क्या है बच्चों, आपके 26 मार्च है। इसके बाद last date of successful transaction मतलब आप लास्ट पेमेंट कब तक कर सकते हैं, तो पेमेंट की जो लास्ट तारीख है बच्चों वो आपके 26 मार्च है। अब आप कहोगे सर 26 मार्च मतलब अपने को 25 को ही कर लेना, मीन्स आपके 26 तारीख की रात ग्यारह बज के पचास बजे तक आप कर सकते हो। लेकिन मैं तो यही कहना चाहूँगा बच्चों, आपको जो फार्म है वो लास्ट डे से चार से पाँच दिन पहले ही भर देना। उसके बाद आता है बच्चों, आएगा आपका करेक्शन विंडो। ये करेक्शन विंडो आपके 28 मार्च से लेकर 29 मार्च तक चलेगा, मतलब एक दिन आपका करेक्शन विंडो चलेगा। इस करेक्शन विंडो में क्या होता है बच्चों, भी मान लीजिए आपने फार्म भरा और फार्म भरते समय आपने कोई दो तीन गलती कर दी, उन जो गलतियों का जो सुधार होता है वो आपके इस करेक्शन विंडो के थ्रू हो सकता है, जो आपका एक या दो दिन के लिए ओपन होगा। उसके बाद announcement of the city of examination, भाई आपका कब अनाउंसमेंट होगा, भाई आपको कौन सी सिटी में सेंटर मिला है तो वो आपको बता दिया जाएगा भाई तीस अप्रैल को। तीस अप्रैल को आपको बता दिया जाएगा कि भाई साहब आपको इस सिटी के अंदर पेपर देने के लिए जाना है, ठीक है। तो कमर कस लेनी है आपको। और फिर कहेंगे भाई एडमिट कार्ड कब आएंगे, तो बच्चों एडमिट कार्ड आपके आ जाएंगे सेकेंड वीक ऑफ मई दो हज़ार चौबीस, मतलब मई के दूसरा सप्ताह में आपने क्या आ जाओगा, एडमिट कार्ड आ जाएंगी। उसके बाद आता है भाई साहब एडमिट कार्ड तो आगे, सर पेपर कब होगा, तो बच्चों आपका जो पेपर है डेट ऑफ एग्जामिनेशन वो आपके 15 मई से 31 मई के बीच रहेगी, मतलब 15 मई से लेके 31 मई के बीच आपके जो है वो सारे पेपर होंगे। ये रहा बच्चों 15 मई से 31 मई के बीच आप पेपर। सर अब कहोगे कि भाई सर हमारे तो पेपर तो हो ही गया, अब सर आंसर आंसर की कब आएगी, तो आपके उसके जस्ट बाद में धीरे धीरे जो है आंसर की आंसर की सारी इसके बाद आती रहेगी। उसके बाद सर के आंसर की भी आ गई, अब अब लाई हमारे लिए रिजल्ट। तो भाई आपका जो रिजल्ट है बच्चों वो ध्यान रख लेना है, declaration of result on the NTA website वो आपका 30 जून को आ जाएगा। तो जो बच्चे आपके ICAR, या BHU के लिए तैयारी कर रहे थे, उन बच्चों के लिए खुशखबरी है, क्योंकि भी जो आपका ICAR है बच्चों वो अब सीवीटी के थ्रू ही आपका एडमिशन लेगा। मतलब ICAR का अब आपका अलग पेपर नहीं होगा। भाई पहले क्या होता था भाई, ICAR का अलग पेपर होता था, लेकिन अब ICAR का कोई अलग पेपर नहीं होता। ICAR का पेपर है वो सीवीटी के अंदर ही आपका इंक्लूड कर लिया गया। मतलब जो ICAR और BHU है उनके लिए आपका एक ही पेपर लगता है, वो कौन सा आपके सीवीटी वाला पेपर लगता है। उनके नंबरों के आधार पर आपको क्या करता है बच्चों, चुन लिया जाता है। तो इसमें दो तीन चीज़ें आपके ध्यान रखने वाली होती है बच्चों। सबसे पहले तो जल्दबाजी नहीं करनी आपको फार्म भरने में, क्योंकि इसमें आपके बहुत सारी सावधानियां रखनी होती है। भाई सबसे पहले तो ये आती है बच्चों, आप अपनी कास्ट का ध्यान रखना, भाई आपकी जाति कौन सी है। तो ठीक है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे विश्नोई कास्ट है तो विश्नोई क्या होता है भाई, राजस्थान में तो क्या आता है आपके ओबीसी कैटेगरी के अंदर आते हैं, जबकि वो आपके सेंटर के अंदर कौन सी के अंदर आते हैं, जनरल कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना भी, आपका सेंटर के अंदर जो आपकी कास्ट है वो कौन सी कैटेगरी के अंदर आ रही है उस समय बढ़ते समय, ठीक है। और जब भी फार्म भरने बैठो बच्चों तो एक चीज़ ध्यान रखना, आपके पास एक खिलौना है। अब आपको क्या सर खिलौना कौन सा, अरे खिलौना वही मोबाइल फ़ोन। इस मोबाइल फ़ोन को क्या है बच्चों, थोड़ा सा जेब में रखना, क्योंकि क्या करते हैं फार्म भराने जाते हैं और मोबाइल निकाल के क्या देखते हैं, इंस्टा पर रील देखना स्टार्ट कर लेते हैं। और जब रील देखोगे बच्चों तो क्या पता वो फार्म गलत भरा जा सकता है, और जब एक बार फार्म गलत भरा गया बच्चों तो उसको कोई सुधार नहीं कर सकता, ठीक है। इसीलिए कह रहा हूँ बच्चों, फार्म भरते समय सावधानी पूर्वक भरना है। दस मिनट के लिए आपको जब तक फार्म भरो तब तक फ़ोन जेब में ही रखना है। फॉर्म कब बाहर निकालना है, फ़ोन उसी समय बाहर निकालना है जब आपके लिए क्या है बच्चों, ओटीपी आए। तो इन बातों का आपको एक्चुअली ध्यान रखना है। और जब ICAR इसमें यूनिवर्सिटी भरो तो उसमें आपको ICAR, BHU, AMU वाली जो यूनिवर्सिटी है वो यूनिवर्सिटी आपको क्या करनी है बच्चों, फिल करनी है। इसके अलावा जो सीवीटी के हमारे यहाँ बैच है वो आपके सोमवार से स्टार्ट हो चुके हैं नए बैच। इसी का साथ जो बच्चे बारहवीं कर रहे हैं तो उनके लिए हमारे जो क्रैश कोर्स है आपके बच्चों 28 तारीख से आपके बोर्ड के पेपर खत्म हो जाएंगे और 19 मार्च से हमारा जो क्या है बच्चों क्रैश कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा आप हमारे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों कोर्सेज के माध्यम से जुड़ सकते हो, ठीक है बच्चों। मान लीजिए कोई बच्चा दूर का है तो वो हमारे यहाँ ऑनलाइन कोर्स ले सकता है, क्योंकि CUET बच्चों नेशनल लेवल का है, कोई भी बंदा भर सकता है। और बच्चों ये आपके लिए थोड़ा सा एडवांटेज क्यों रहेगा, क्योंकि मान के चलो इसमें ICAR आ रहा है और ICAR में अब क्या होता है बच्चों, 20% सीटें होती है ना हर यूनिवर्सिटी के अंदर, वो ICAR आरक्षित करके रखता है। भाई जैसे मैं मान के चलूँ भाई आपके एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जोधपुर के अंदर भाई कितनी सीटें हैं, भाई मान के चलो अपन 100 सीटें चलते हैं, 100 में से 20 किसकी, मतलब 20 सीटें ICAR के थ्रू भरी जाती है, ठीक है। तो बहुत अच्छा स्कोप है, आप राज्य भारत की जो टॉप एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उन एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में पढ़ने का आपको मौका मिल सकता है, चाहे जीबी पंत हो, चाहे पीएयू हो, एचएयू हो, आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हो, अंगरू हो, यूएस धारवाड़ हो, आईआरआई हो, एनडीआरआई हो, इन यूनिवर्सिटियों के अंदर आपको क्या बच्चों पढ़ने का मौका मिल सकता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। फार्म कब स्टार्ट हो रहा है आपके 27 से लास्ट 26 तारीख, ये ध्यान रखना भाई फार्म भरने की लास्ट तारीख 26 है। अब कई बार के बच्चा थोड़ा सूत्या रहे, नहीं आज नहीं काल भरा, आज नहीं काल, आजकल नहीं करना बच्चों, आजकल में दिन निकल जाता है और आप फिर भूल ही जाते हो। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। फिर अगर आपके जो भी नई जानकारी होगी वो मैं समय समय पर हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपको फ्रीली अवेलेबल करवाते रहेंगे। इसी के साथ हमारी ऑनलाइन क्लासेज भी चलती है शाम के समय आपके जेट सीवीटी सारों के लिए, तो उन क्लासों को जरूर ज्वाइन करें बच्चों। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।